स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। दीपस्तंभ दीदी श्रीमती मुक्ताबेन डगली। दुनिया में कई सारे असामान्य व्यक्ति होते हैं। उनमें से कई सारे मानवता की महान सेवा कर मशहूर हो जाते हैं, लेकिन अपने ही दिव्यांगता से ऊपर उठकर अपने आप को दिव्यांग कल्याण के क्षेत्र के लिए अपना जीवन समर्पित करने वाले गिने चुने ही मिलते हैं। जब वे लोग इस सेवा कार्य में समर्पण भाव से जुट जाते हैं तो वे अपनी असामान्य बुद्धिमत्ता के बल पर नई नई संकल्पनाओं को विकसित कर अपने सेवा कार्य को और भी ज्यादा प्रभावशाली बना देते हैं। उनकी प्रगल्भता समाज के दुर्लक्षित तबके को जीने की राह की और आकर्षित करने वाली प्रकाशमय प्रेरणा बन जाती है, जिससे उस दुर्लक्षित तबके का भविष्य काल उज्जवल हो जाता है और वे बंध जाते हैं विकास की राह दिखाने वाले दीपस्तंभ। ऐसे ही अंध व्यक्तियों के जीवन में सम्मानपूर्वक जीवन जीकर स्वावलंबन तथा स्वयंपूर्णता प्राप्त करने वाले व्यक्तियों के लिए मुक्ताबेन ने सही मार्ग दिखाकर दीपस्तंभ होने की धारणा को सिद्ध किया हुआ है। गुजरात राज्य के अमरेली जिले के नाना आकड़िया नामक गांव के किसान परिवार में एक लड़की ने जन्म लिया। जन्म से ही उसकी दृष्टि अधू थी और जैसे जैसे Mukta की उम्र बढ़ती गई वैसे वैसे उनकी दृष्टि कम होती गई। उसने अपनी अल्प दृष्टि के साथ पढ़ते हुए बहुत सारे दुर्लक्षितता और विटंबना का अनुभव किया था। स्कूली शिक्षा के दौरान वह अपने बुद्धिमत्ता की झलक समय समय पर अध्यापकों को देती रहती थी। शालांत शिक्षा उत्तीर्ण होने के पश्चात Mukta ने कला शाखा में पदवी प्राप्त करने के लिए अपना नाम दर्ज कराया। पदवी प्राप्त करने के उपरांत वह भविष्य में रोजगार प्राप्त करने के लिए कौन-कौन से प्रशिक्षण जरूरी है और वह कैसे पूर्ण कर स्वयंपूर्ण और स्वावलंबी हो सकती है, इस पर अपना ध्यान केंद्रित करने लगी। तो पहले दृष्टिबाधितों के लिए काम करने वाले शिक्षकों को प्रशिक्षित करने वाले अहमदाबाद के संस्था में प्रशिक्षा वर्ग चलाया जा रहा था। Mukta ने अपना नाम उस प्रशिक्षण के लिए दाखिल करवा कर वह प्रशिक्षण पूरा किए। Mukta ने मतिमंद बच्चों को शिक्षा देने के लिए विशेष शिक्षक का भी प्रशिक्षण लिया।
बाद में Mukta ने मुंबई के workshop for the blind इस संस्था से टेलीफोन ऑपरेटर का कोर्स भी पूरा किया। इस सभी प्रक्रिया से गुजरते हुए विशेषता उनका ध्यान अंध महिलाओं को शिक्षण या प्रशिक्षण के दौरान दी जाने वाली निचले स्तर की सुविधाओं पर केंद्रित हुआ। दृष्टिबाधित महिलाओं को होने वाले उपेक्षित तथा दुर्लक्षित व्यवहार और उनके लिए शिक्षा प्रशिक्षा केंद्रों की कमियों पर वह दिन रात सोचती रहती थी कि मैं कैसे इस कार्य में मेरा योगदान दे सकती हूँ। उन्होंने इस विषय में अपने सहपाठी और शिक्षकों के साथ विचार विमर्श किया और इस निर्णय पर पहुंची कि मैं अपने देश में जरूर अंध महिलाओं के लिए शिक्षा देने योग्य संस्था का निर्माण करूंगी, जो उन्हें अच्छी से अच्छी सुविधाएं देकर उनके शिक्षा प्रशिक्षा में सही योगदान देते हुए उनका सामाजिक तथा आर्थिक पुनर्वास कर सके। इसी दौरान Mukta की जान पहचान Pankaj भाई डगली नामक एक दृष्टिबाधित सहपाठी से हुई। उन दोनों की बातों में दृष्टिबाधित महिलाओं के लिए योग्य संस्था स्थापित करने की ही बातें होने लगी। दिन ब दिन यह विषय एक अच्छा सा रूप लेकर उन दोनों के मन में साकार होने लगा। वे जैसे जैसे इन बातों में उलझते रहे वैसे वैसे एक दूसरे के दिलों में अपना स्थान अनजाने में ही कब बन गया यह दोनों के लिए बताना भी मुश्किल हो गया। Pankaj गुजरात के ही सुरेंद्र नगर विभाग से संपन्न परिवार में पला बड़ा दृष्टिबाधित नौजवान था। उसका रहन सहन, विचार प्रणाली, हौसला, जज्बा और यशस्वीता के मंजिल की ओर अग्रसर होने का निश्चय Mukta को भा गया। दोनों ने निश्चय कर लिया कि हमें मिलकर जीवन में दृष्टिबाधित महिलाओं की शिक्षा तथा प्रशिक्षा देने वाली एक आदर्श संस्था का निर्माण करना है। वही हमारा एकमेव और अंतिम ध्येय होगा। हम दोनों अपने अपने परिवार से स्वीकृति लेकर ही शादी के बंधन में बंध जाएंगे, पर हम कभी भी अपनी संतान को जन्म नहीं देंगे। जो लड़की या महिला हमारी संस्था में शिक्षा या प्रशिक्षा लेने के लिए दाखिल होगी, उसे ही हम अपनी संतान मानकर उनके विकास में हमारा तन मन और धन अर्पित कर देंगे। Pankaj भाई डगली एक धनवान और प्रतिष्ठित परिवार के सदस्य थे। जब वे अंध व्यक्तियों के लिए शिक्षक का प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे थे तब Mukta और उनके बीच प्रस्थापित संबंध घनिष्ठ हो गए। तब Pankaj भाई ने घरवालों को उनकी योजना के बारे में पूरी जानकारी दे दी और विनती की कि वे आगे बढ़कर उनकी शादी Mukta से करवा दे। घरवालों ने Pankaj को कई सारे प्रलोभन देकर और भविष्य काल में आने वाली कठिनाइयों को बयां कर उसे अपना विचार बदलने के लिए कहा ताकि वे आम दृष्टिवान महिला से विवाहबद्ध हो जाए। पर Pankaj भाई अपने फैसले पर अड़े रहे।
आखिरकार दो वर्ष पश्चात वे Mukta के साथ विवाहबद्ध हो गए। विवाह के पश्चात उन्होंने शिक्षक रूप में नौकरी करते रहने का निश्चय किया, जिसके आमदनी से जीवन यापन करना संभव हो सके और Mukta को अपनी संस्था प्रज्ञाचक्षु महिला सेवा कुंज उभारने के लिए खुली छूट दे दी। वे छुट्टियों के वक्त Mukta की हर तरह से मदद करते ही रहते थे। उन्होंने 18 वर्ष तक Mukta से दूर रहते हुए शिक्षक पद पर कार्य करते रहे और आखिर में जब वे मुख्याध्यापक थे तब उन्होंने स्वेच्छा से सेवानिवृत्ति लेकर Mukta के साथ अपने संस्था की गतिविधियां चलाने लगे। इस संस्था का स्वप्न Mukta का ही था, इसलिए उन्होंने सब कुछ Mukta के नाम से चलाने में ही खुली छूट दी हुई थी। जब Mukta ने अपने प्रज्ञाचक्षु महिला सेवा कुंज की नींव सुरेंद्रनगर में रखी तो इस नींव को सुदृढ़ बनाने हेतु श्री पी यू शाह, श्री नवीन भाई मणियार, श्री के सी लुथिया और Pankaj भाई के परिवार वालों ने और रिश्तेदारों ने तथा Mukta के एक छोटे भाई जयंती भाई गोल ने मुक्तबेन के कार्य में अपना अनमोल योगदान दिया। जयंती भाई ने तो अपना जीवन ही इस सेवा कार्य में समर्पित कर दिया है। आज उनका सुपुत्र गौतम भाई भी इसी सेवा कार्य से जुड़ा हुआ है। उस वक्त योगिना वैद्य नामक स्वयंसेवी महिला ने Mukta के हर कार्य में अपने आप को न्योछावर कर वह हर कदम उसके साथ ही रही। आगे चलकर उन्होंने मतिमंद बच्चों के लिए शिक्षिका का प्रशिक्षण प्राप्त कर लिए और वह आजकल अंधत्व के साथ मतिमंद बच्चों के लिए पुनर्वास और शिक्षा हेतु चलाए जाने वाले एकात्मता शिक्षण पद्धति में शिक्षिका की भूमिका अदा कर रही है। प्रज्ञाचक्षु एकात्मता शिक्षण पद्धति अंतर्गत 40 विशेष प्रशिक्षण प्राप्त किए हुए शिक्षकों की नियुक्ति कर कई सारे दृष्टिहीन बच्चों को सामान्य स्कूलों में सीखने का मौका देकर अपना कर्तव्य निभा रही है। पारंपरिक शिक्षा पद्धति और आधुनिक शिक्षा पद्धति का वह समन्वय सचमुच ही अद्भुत और प्रशंसनीय है। वे दोनों उन्नीस सौ चौरासी वर्ष में अपने परिवार की स्वीकृति के साथ विवाहबद्ध हो गए। Mukta ने तो प्रण कर लिया कि मैं जब तक एक आदर्श दृष्टिबाधित महिलाओं की शिक्षा या प्रशिक्षा से देने वाली संस्था स्थापित करने के लिए आवश्यक धन दानशूरों से नहीं जमा करूंगी तब तक मैं कभी पैर में चप्पल नहीं पहनूंगी। Mukta Gujarat के गांव-गांव में बगैर चप्पल पैदल चलते हुए मिलाने वाले लोगों से दृष्टिबाधित महिलाओं की संस्था शुरू करने के लिए मदद मांगने लगी।
महीनों तक घूमने के बाद Mukta ने सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में सुरेंद्रनगर, गुजरात में अपने ही बंगले में प्रज्ञाचक्षु महिला सेवा कुंज नामक संस्था शुरू की और सरकारी कानूनों के अनुसार रजिस्ट्रेशन भी कर लिया। शुरू में उन्हें तीन दृष्टिबाधित लड़कियां मिली और धीरे धीरे वह संख्या बढ़ती ही चली गई। जब वह बंगला कम पड़ने लगा तो Mukta ने उनके बगल वाला अपनी ननंद का बंगला भी उनके मंजूरी से लेकर वहां बच्चियों की देखभाल और प्रशिक्षण शुरू किया। वह जगह भी कम होने लगी तो दोनों बंगलों के कंपाउंड की खाली जगह पर जुड़ा हुआ कॉरिडोर बनाकर इस्तेमाल करने लगे। Mukta के जनसंपर्क में वृद्धि होती रही और आखिरी में उसे सामने वाला बंगला भी इस कार्य में लाने की मंजूरी उसके मालिक से मिल गई। एक दिन पुलिस स्टेशन से फोन आया कि नदी किनारे एक नन्ही बच्ची को फेंक दिया है, शायद वह अंध है, तो क्या आप उसे आपके संस्था में प्रवेश दे? तो Mukta ने तुरंत हाँ कह दिया। जब बालिका को अपनी संस्था में लाया गया तो जांच करने के बाद पता चला कि वो बहुविकलांगता से पीड़ित है। तब उसका लालन पालन कर विकास के लिए काम करने लगी। आगे चलकर ऐसी ही तीन बहुविकलांग बालिकाएं आ चुकी थी। सभी प्रवेश की हुई अंध महिलाओं की संख्या बढ़ती ही चली गई। तब Mukta ने गुजरात सरकार से भूमि आवंटित करने की अर्जी पेश कर दी। उस अर्जी पर सन 2006 में गुजरात सरकार ने सुरेंद्र नगर मुई रोड पर पाँच एकड़ भूमि आवंटित कर दी। वहां आदर्श रूप से दृष्टिबाधित महिलाओं के लिए सभी तरीकों से युक्त संस्था विकसित करने के लिए दाताओं को संस्था के साथ जोड़कर अनुदान जमा करना जरूरी हो गया। सुप्रसिद्ध दाता श्री पी यू शाह जी ने बड़ा हिस्सा अपने जिम्मे लेकर 300 दृष्टिबाधित महिलाएं वसतिगृह में रहते हुए अपनी शिक्षा या प्रशिक्षा ले सकने के योग्य तीन मंजिला इमारत विकसित की। अब वहां सारी सुविधाओं से युक्त संस्था होने से कई सारे दाता Mukta और श्री Pankaj भाई के विचारों से प्रेरित होकर अपने हिस्से का योगदान देने के लिए सहमत हुए। संस्था में दाखिला लेने वाली दृष्टिबाधित बालिका से महिला तक सभी मुक्ताबेन को दीदी के नाम से ही पुकारने लगे। दीदी का अर्थ होता है बड़ी बहन, जिसके साथ अपने विचारों के आदान प्रदान में सौरियत होती है, पर अपनापन ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। नम या मेमसाब तथा मुख्य शिक्षिका जैसे शब्दों में वह अपनापन नहीं पाया जाता। प्रज्ञाचक्षु द्वारा कम्युनिटी बेस्ड रिहेबिलिटेशन यह गुजरात सरकार द्वारा चलाए जाने वाले प्रकल्प में अपना योगदान देते हुए सुरेंद्रनगर तहसील के आदिवासी ग्रामीण तथा जुगी झापड़पट्टियों में रहने वाले समुदायों के उत्थान कार्य में रहने वाले सभी तरीके विकलांगों के विकास तथा पुनर्वास कार्य में सराहनीय कार्य किया।
उसी दौरान मैं महाराष्ट्र की एक अनाथ दृष्टिहीन महिला को प्रज्ञाचक्षु में दाखिल करवाने सुरेंद्र नगर गया। सुबह सुबह पाँच बजे मैं उस संस्था में पहुंचा। जो वहां अनुभव किया वह सचमुच मेरी कल्पना से परे था। जो कमरा Mukta दीदी ने स्वयं के लिए आरक्षित कर रखा था, उस कमरे में दीदी के पतिदेव श्री Pankaj भाई को भी सोने के लिए बिस्तर नहीं था। दीदी के कमरे में पांच बहुविकलांग नन्ही बालिकाओं के बिस्तर थे। जब तक हर सुबह दीदी स्वयं उन बालिकाओं का मलमूत्र निकालकर और नहलाकर पूरी तरीके से तैयार नहीं कर लेती, तब तक दीदी ना तो किसी से मिलती थी ना ही स्वयं नहा धोकर भगवान की पूजा करती थी। है कि नहीं यह असामान्य सेवा भाव। जिस तरीके से दीदी संस्था में दाखिल बीमार महिलाओं की सेवा स्वयं करती थी, वह देख या अनुभव कर मैं स्वयं दीदी के सेवा भाव के सामने नतमस्तक हो गया। तब से आज तक मैं जब कभी प्रज्ञाचक्षु प्रवेश करता हूँ तो यही भाव मेरे मन में आते हैं कि मैं किसी मंदिर में प्रवेश कर रहा हूँ। दीदी ने संस्था में रहने वाले लड़कियों के लिए प्राथमिक और माध्यमिक पाठशाला की इमारत बनाकर महिलाओं की स्कूली शिक्षा प्रारंभ कर दी। अपनी संस्था में काम करने वाले कर्मचारियों के लिए भी रहिवासी सुविधा का निर्माण कर उन्हें लाभान्वित कर दिया। प्रज्ञाचक्षु महिला सेवा कुंज संस्था में दाखिल अंध महिलाओं की शिक्षा, गृह शास्त्र, गृह प्रबंधन, संगणक प्रशिक्षण, ब्यूटिशियंस प्रशिक्षण तथा फोल्डिंग और किंग की शिक्षा भी दी जाती है। वहां पर अपने प्रशिक्षार्थियों के अंतर्गत कलागुणों का विकास करने के लिए अभिनय कला, नृत्यकला, योगशास्त्र जैसे आदि शिक्षा का प्रबंध किया हुआ है। समय समय पर अपनी प्रशिक्षार्थियों में प्रतियोगिता की भावना विकसित करने हेतु स्थानीय तथा राज्य स्तर पर खेलकूद की प्रतियोगिताएं, परिसंवाद, कुकिंग प्रतियोगिता, स्पर्धात्मक परीक्षा हेतु ध्यान, संगणक ध्यान तथा लेखन वाचन प्रतियोगिताएं जैसी कई प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाता है या उन्हें ऐसे प्रतियोगिताओं के आयोजन स्थल भेजकर उनका सहभाग निश्चित किया जाता है। समय समय पर प्रशिक्षार्थियों के लिए पर्यटन यात्रा, धार्मिक महोत्सव तथा घूमने फिरने के कार्यक्रम भी आयोजित किए जाते हैं। सभी प्रशिक्षार्थियों को स्वास्थ्य सुविधाएं और मनोरंजन सेवा भी उपलब्ध की हुई है। वहां वयोवृद्ध महिलाओं के लिए वृद्धाश्रम की सेवा भी उपलब्ध है। प्रशिक्षार्थी अंध युवतियां गृहशास्त्र, गृह प्रबंधन और खाना पकाने में स्वतंत्र रूप से सीखकर विवाह योग्य हो जाती है, तो उनके लिए अनुकूल दुल्हा ढूंढकर पहले तो उनके बारे में सही जानकारी प्राप्त कर ली जाती है।
यह भी निश्चित किया जाता है कि उनकी आमदनी जीवन भर अपनी पत्नी को आर्थिक दृष्टि से सुरक्षा देने में समर्थ है और उनका परिवार इस विवाह को राजी खुशी से मान्यता प्रदान करता है। तो उनको सामूहिक विवाह बंधन में बांध दिया जाता है। इस विवाह कार्यक्रम में गणमान्य अतिथि, कन्यादान करने वाले दाता, दुल्हा दुल्हन के परिवार वाले सेवा भावी संस्थाओं के प्रतिनिधि तथा शहर प्रतिनिधि उपस्थित होते हैं, बल्कि सुरेंद्रनगर के सभी लोगों को भी आमंत्रित किया जाता है। विवाह के दौरान दुल्हन को सोने का मंगलसूत्र और तथा जेवर के साथ साथ गृहस्थी जीवन के लिए जरूरी सभी सारी वस्तुएं, कपड़े, अलमारी, पंखे, किचन सेट, तोहफे के रूप में दिए जाते हैं। उसका पहला प्रसव प्रज्ञाचक्षु में ही किया जाता है। दीदी एक प्रतिभावान महिला है। उन्होंने दृष्टिहीन महिलाओं की शादी की प्रथा को गति देने हेतु आश्चर्यजनक संकल्पना विकसित की। दृष्टिबाधित महिलाओं की सौंदर्य प्रतियोगिता दीदी ने अमल में लाया। आयोजन में आकर्षक अंध महिलाओं की वेशभूषा, केशभूषा, शरीर सौष्ठव और कवॉक जैसा देखने लायक ही था। इस आयोजन के बाद दृष्टिबाधित्व के विषय में जागरूकता फैलाने में अच्छी मदद मिली। दीदी ने गुजरात के मोरवी विभाग में चार मंजिला इमारत विकसित कर वहां औद्योगिक कंपनियों में काम करने के वाले अंध परिवारों को रहिवासी सुविधा मुफ्त उपलब्ध करवा दी और उसी संस्था में औद्योगिक क्षेत्र की कंपनियों में अविवाहित अंध व्यक्तियों को भी रहिवासी सुविधा उपलब्ध करवाई है। उनको संस्था से कंपनियों में जाने के लिए बस सेवा भी उपलब्ध होती है। अविवाहित कामगारों को नाश्ता और खाने पीने की सुविधा मुफ्त में उपलब्ध करवाई जाती है। इस तरीके से आज उस संस्था से 160 दृष्टिहीन व्यक्तियों का सामाजिक तथा आर्थिक पुनर्वसन किया गया है। इसी स्तर पर दीदी ने उमरगांव शहर जो महाराष्ट्र और गुजरात राज्य की सीमा पर स्थित है, वहां भी प्रज्ञा चक्षु पुनर्वसन केंद्र नामक संस्था शुरू करवाई है। वहां रहिवास और भोजन की सुविधा अंध उद्योग क्षेत्र के कामगारों को मुफ्त उपलब्ध की है। कंपनियों में जाने वाले कामगारों को कंपनी तक आने जाने के लिए रिक्शा सेवा भी दी जाती है। अपनी संस्था से प्रशिक्षा प्राप्त कर स्वतंत्र रूप से अपना संसार चलाने लायक प्रशिक्षण प्राप्त हुई। अंध महिला का जब विवाह हो जाता था तो ऐसे युवकों का आर्थिक तथा सामाजिक पुनर्वास हेतु जब Mukta को मोरबी नामक जगह पर संस्था उभारने का मौका आया तो उन्होंने उसे सहर्ष स्वीकार किया। वहां संस्था की इमारत अपनी योजनानुसार खड़ी करने के पश्चात जाहिर किया कि आसपास के औद्योगिक क्षेत्र में काम प्राप्त करने वाले दृष्टिहीन जोड़े को रहने के लिए मुफ्त में दो कमरों सेल्फ कंटेंट घर दिया जाएगा। वहां कुकिंग डिश भी उपलब्ध होगा।
इस पुनर्वास केंद्र की जिम्मेदारी उठाने के लिए उन्हें हातिम भाई और उनकी पत्नी जयबोन्निसा नामक दृष्टिहीन परिवार मिल गया। हातिम भाई संभाषण कला में अपनी निपुणता से उद्योजकों को प्रभावित कर अंध व्यक्तियों के लिए रोजगार की संधि तो हासिल कर ही लेते हैं, पर संस्था की जरूरतों को पूरा करने में भी दाताओं को प्रभावित करते हैं। जयबोनिसा संस्था में रहने वाली महिलाओं के साथ साथ हर व्यक्ति का माता की तरह ममता से ख्याल रखती है। इस पुनर्वास केंद्र के विकास के हकदार और आधार स्तंभ बने हुए इस जोड़े की लगन, मेहनत और जज्बे को हमारा सलाम। कम आय में काम करने वाले हर परिवार को संसारोपयोगी 26 चीजें हर माह मुफ्त में उपलब्ध कर दी जाएगी, जैसे कि घी, तेल, शक्कर, चाय पत्ती, गुड़, खाद्यान्न आदि। हर दिन उन्हें आधा लीटर दूध भी मुफ्त वितरित किया जाएगी। कंपनी में काम पर जाने वाले सभी दृष्टिहीन व्यक्तियों को आने जाने के लिए संस्था की बस उपलब्ध करवाई जाएगी। यह ऐसी एक योजना है जो आज तक अपने देश में कोई भी नहीं कार्यान्वित कर सका। आज इस योजना के तहत 60 दृष्टिहीन परिवार लाभान्वित हुए हैं। इस परियोजना का यश देखकर कई सारे अविवाहित दृष्टिहीन व्यक्ति भी मुक्ताजी से इसी प्रज्ञाचक्षु पुनर्वास केंद्र मोरबी में रहकर कंपनियों में काम कर आर्थिक पुनर्वास प्राप्त करने की इच्छा प्रकट करने लगे, तो उनके लिए भी मुफ्त रहने, खाने और कंपनियों में आने जाने की सुविधाएं प्राप्त होने लगी, जिसके तहत 80 दृष्टिहीनों को इस प्रकल्प का लाभ प्राप्त हुआ है। आजकल तो हातिम भाई की इच्छाशक्ति से उन्होंने उस केंद्र में रहने वाले गायन तथा संगीत से जुड़े कलाकारों को वाद्य उपलब्ध करवाकर अपने केंद्र का लुई ब्रेल ऑर्केस्ट्रा ग्रुप भी बना लिया है। केंद्र के छत पर ऑर्केस्ट्रा की प्रैक्टिस करने के लिए साउंड प्रूफ हॉल बना लिया है। इस ग्रुप को ऑर्केस्ट्रा प्रस्तुत करने के लिए आमंत्रित किया जाता है, जिससे उन कलाकारों को हर माह चार हजार से पाँच हजार रुपये तक की अधिक आमदनी हो जाती है। नवरात्रि जैसे उत्सवों के दिनों में यह आमदनी प्रति कलाकार रुपए पंद्रह हजार तक हो जाती है। जल्द ही वहां इस पुनर्वास केंद्र की और एक इमारत खड़ी हो रही है, जहां 80 दृष्टिहीन परिवारों को ऐसी ही सुविधा उपलब्ध कर दी जाएगी। Mukta का यह अचंभित करने वाला कार्य देखकर कई सारे स्वयंसेवी दाता आगे आ गए। एक दाता ने तो वहां रहने वाले दृष्टिहीन परिवारों के हर बच्चे के नाम रुपए पचास हजार फिक्स डिपॉजिट के स्तर पर निवेश किया, जिसका आर्थिक लाभ उस बच्चे को 18 वर्ष की आयु प्राप्त करने के उपरांत मिलेगा और वे अच्छी खासी शिक्षा प्राप्त करने के काबिल हो जाएंगे। पुनर्वास केंद्र की नई इमारत के बगल में इन बच्चों के लिए एक खास बगीचा भी बनवाया जाने वाला है, जो खेल कूद के और वर्जिश के साधनों से युक्त होगा।
जल्द ही उसी केंद्र में दृष्टिबाधित महिलाओं को आर्थिक आय उपलब्ध करवाने के लिए भी वर्कशॉप का निर्माण किया जाएगा, जहां हाउसवाइफ बनी दृष्टिहीन महिलाओं को भी रोजगार की संधि उपलब्ध होगी। इसी तरह प्रज्ञाचक्षु पुनर्वास केंद्र उमरगांव जगह पर चलाया जा रहा है। वहां फाउंटेन पेन बनाने वाली मशीन भी लगवाई गई है, जिससे कई सारे दृष्टिहीन परिवारों को तथा अविवाहित दृष्टिहीनों को रोजगार प्राप्त करने का मौका उपलब्ध हुआ है और कई दृष्टिबाधितों को किंग, फोल्डिंग, असेंबलिंग जैसे काम पिस वेजेस रेट से करने के लिए दिए जाते हैं। वहां आज 140 अंध व्यक्तियों को रोजगार उपलब्ध हुआ है। दीदी ने गुजरात के अहमदाबाद शहर के नज़दीक झुंदाल नामक जगह पर दो मंजिला इमारत भाड़े से लेकर वहां कॉलेज में पढ़ने वाले अंध विद्यार्थियों के लिए मुफ्त भोजन के साथ रहिवासी सुविधा उपलब्ध की है। वहां रहकर अंध विद्यार्थी पदवी या पदव्युत्तर शिक्षा प्राप्त करते हैं, जिसमें ज्यादातर बच्चे गरीब आदिवासी परिवार और ग्रामीण विभाग से आते हैं। आज भी 80 विद्यार्थियों को वसतिगृह में दाखिला दिया जाता है। मैं दीदी की प्रगल्भ बुद्धिमत्ता और सेवा भावना की एक झलक आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ। जब दीदी के पति Pankaj भाई का षष्ठीपूर्ति समारोह बड़े स्तर पर मनाना था, तो उन दोनों के सहमति के साथ एक विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया। उसी कार्यक्रम के लिए 800 मित्र परिजन, स्वयंसेवी संस्था के प्रतिनिधि, स्थानिक अधिकारी वर्ग तथा विशेष अतिथियों को आमंत्रित किया गया। इस आयोजन के पहले झोपड़पट्टियों में रहने वाले 200 परिवारों को मिष्ठान्न भोजन देना भी तय हुआ था। यह सब कार्यक्रम आयोजन के अनुसार ही हुए, लेकिन इस कार्यक्रम को चार चांद लगा दिए Mukta दीदी के आश्चर्यजनक तोहफे ने। वह तोहफा जगजाहिर होते ही सभी उपस्थित दिग्मूढ़ और भावनावश हो गए। जब व्यासपीठ के बाजू में एक बड़ा सा तराजू अचानक ही लाया गया, जिसके एक पलड़े में Pankaj भाई को बिठाया गया और दूसरे पलड़े में रक्तदान द्वारा जमा की हुई खून की बोतलें रखी जाने लगी और Pankaj जी की रक्ततुला संपन्न की गई। दरअसल रक्तदान से खून जमा करने का यह कार्यक्रम एक महीना पूर्व ही गुप्त रूप से सुप्रसिद्ध रक्तपेढ़ी द्वारा गांव में चलाया जा रहा था। वैसे तो Pankaj भाई की रक्ततुला के लिए 270 बोतलें ही जरूरी थी, लेकिन सब मिलाकर 374 खून की बोतलें जमा हुई थी। रक्ततुला के उपरांत उन बोतलों में से 260 बोतलें थैलेसीमिया के मरीजों के लिए दी गई और बची हुई बोतलें सुरेंद्रनगर जिले के अस्पतालों के लिए संबंधित अधिकारियों को सौंप दी गई। यह सब देखकर कई दाता आगे बढ़े और उन्होंने एक अच्छी खासी रकम श्री Pankaj भाई को देनी चाहिए।
उस पर श्री Pankaj भाई ने विनम्रता से उत्तर दिया कि आप जो उपहार मुझे धन स्वरूप देना चाहते हैं वह मैं अपने लिए तो कबूल नहीं करना चाहूँगा, पर इस उपहार से मैं कम आर्थिक आय वाले मेरे कई दृष्टिबाधित महिलाओं के लिए 200 कंबल खरीदकर मुफ्त वितरण करना चाहूँगा और ऐसे ही गरीब अंध परिवारों को आने वाले दिवाली पर्व मनाने के लिए हर एक के बचत खातों में रुपए पाँच हजार की राशि जमा करूँगा। यह सुनकर तो और भी कई दाता इस कार्य में अपना योगदान देने के लिए आगे बढ़ गए। आज Mukta दीदी किसी भी उम्र की दृष्टिबाधित महिला को सहारा देने में समर्थ है। उनकी संस्था में अंधत्व के साथ साथ बहुविकलांग दृष्टिहीन बालिका महिला को आसरा दिया जाता है। हो सके तो उनके सर्वांगीण विकास के लिए भी कार्य किया जाता है, नहीं तो उसे जीवन भर प्यार दुलार से स्वास्थ्य सुविधापूर्ण तरीके से भी संभाला जाता है। प्रज्ञा चक्षु महिला सेवा कुंज हर महीने गुजराती भाषा में वृक्ष नामक एक मासिक पत्रिका प्रकाशित करता है। इसके अंतर्गत संस्था के लिए विविध सेवा कार्य, विकास की प्रक्रिया तथा अंध व्यक्तियों के बारे में समाचार प्रकाशित किए जाते हैं। यह पत्रिका आम लिपि में ही छपाई जाती है। यह पत्रिका पढ़कर कई सारे दानशूर व्यक्ति Mukta दीदी के सेवा कार्य में अपना योगदान देते रहते हैं। अंध व्यक्तियों के लिए दीदी नामक ब्रेल मासिक पत्रिका भी प्रकाशित कर वितरित की जाती है, ताकि वह अंध व्यक्तियों को पढ़ने में सुविधाजनक हो। Mukta दीदी और Pankaj भाई ने अपंग कल्याण के क्षेत्र में ऊंचाई प्राप्त करने वाले अंध व्यक्ति तथा मतिमंद व्यक्तियों के पुनर्वास कार्य में अच्छी संस्थाओं को गौरवान्वित करने के हेतु भी काम किया। उन्होंने आईएएस श्रेणी प्राप्त करने वाले और तीन बरस से ज्यादा अनुभवी व्यक्ति को लुई ब्रेल अवार्ड देकर सम्मानित करने का कार्य सन 2011 से शुरू किया। इस अवार्ड के अंतर्गत उन्हें प्रमाणपत्र देकर एक लाख रुपए की धन राशि भी दी जाती है। ऐसे ही अंध कल्याण के क्षेत्र में विशेष योगदान देने वाले ज्येष्ठ व्यक्ति को पंडित सुखलाल जी अवार्ड सन 2013 से शुरू किया। इसके अंतर्गत उस व्यक्ति को प्रमाणपत्र सहित पच्चीस शून्य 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 रुपए की धन राशि दी जाती है। उन्होंने सन 2015 से मतिमंद व्यक्तियों के पुनर्वास कार्य में आदर्श संस्था को Mukta Pankaj Dagli award देना प्रारंभ किया। इसके अंतर्गत उस संस्था को प्रमाणपत्र के साथ पचास शून्य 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 रुपए की धन राशि दी जाती है। Mukta दीदी इस महान सेवा कार्य के लिए कई गौरवशाली पुरस्कारों से सम्मानित की गई है। वे सब तो अगणित है। सन 2001 में Mukta जी को हमारे महामहिम राष्ट्रपति डॉक्टर अब्दुल कलाम जी के हाथों राष्ट्रपति पारितोषिक देकर सम्मानित किया गया है।
सन 2008 में उन्हें भारत सरकार ने पद्मश्री देकर भी सम्मानित किया गया है। अपने देश के महामहिम राष्ट्रपति आदरणीय श्री रामनाथ कोविंद जी ने Mukta जी को पद्मश्री यह पद्म पुरस्कार देकर गौरवान्वित किया था और वर्ष के आखिर में उन्होंने पूरे वर्ष का संकलन प्रस्तुत किया। उस संकलन में वे कहते हैं,
गुजरात की श्रीमती मुक्ताबेन डगली का मैं उल्लेख करूँगा, जिनको इसी वर्ष राष्ट्रपति भवन में पद्मश्री से सम्मानित करने का मुझे सुअवसर मिला। वे बचपन में ही अपनी आँखों की रोशनी खो देने के बावजूद उन्होंने अपना जीवन दूसरों के कल्याण में समर्पित किया। उन्होंने अनेक दृष्टिबाधित बेटियों के जीवन में प्रकाश फैलाया। अपनी संस्था के माध्यम से वे भारत के अनेक राज्यों की नेत्रहीन महिलाओं के जीवन में आशा की किरण फैला रही हैं। ऐसे नागरिक सही अर्थों में हमारे संविधान के आदर्शों को यथार्थ रूप देते हैं। वे राष्ट्र निर्माता कहलाने के हकदार हैं। माननीय।
अपने देश के विश्व ख्याति प्राप्त आदरणीय पंत प्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी ने भी अपनी मन की बात कार्यक्रम में Mukta जी की उपलब्धियों के बारे में कहा है।
मेरे प्यारे देशवासियो, आज हम एक न्यू इंडिया की ओर अग्रसर हैं। इसमें हम उन लोगों का सम्मान करना चाहते हैं जो ग्रासरूट लेवल पर अपना काम निष्काम भाव से कर रहे हैं, अपने परिश्रम के बल पर अलगअलग तरीके से दूसरों के जीवन में सकारात्मक बदलाव ला रहे हैं। दरअसल वे सच्चे कर्मयोगी हैं जो जनसेवा, समाज सेवा और इन सबसे बढ़कर राष्ट्र सेवा में निस्वार्थ जुटे रहते हैं। गुजरात की मुक्ताबेन Pankaj कुमार दगली की कहानी आपको प्रेरणा से भर देगी। खुद दिव्यांग होते हुए भी उन्होंने दिव्यांग महिलाओं के उत्थान के लिए जो कार्य किए, ऐसा उदाहरण मिलना मुश्किल है। चक्षु महिला सेवा कुंज नाम की संस्था की स्थापना कर वे नेत्रहीन बच्चों को आत्मनिर्भर बनाने के पुनीत कार्य में जुटी हैं। बिहार के मुजफ्फरपुर की किसान चाची यानी राजकुमारी देवी की कहानी बहुत ही प्रेरक है। महिला सशक्तिकरण और खेती को लाभकारी बनाने की दिशा में उन्होंने एक मिसाल पेश की है। किसान चाची ने अपने इलाके की 300 महिलाओं को सेल्फ हेल्प ग्रुप से जोड़ा और आर्थिक रूप से स्वावलंबी बनाने के लिए प्रेरित किया। उन्होंने गाँव की महिलाओं को खेती के साथ ही रोजगार के अन्य साधनों का प्रशिक्षण दिया। खास बात यह है कि उन्होंने खेती के साथ टेक्नोलॉजी को जोड़ने का काम किया। ये बदलते हुए हिंदुस्तान की जीती जागती तस्वीर है।
आपकी बात भी बन सकती है मन की बात के समय एपिसोड का हिस्सा। क्या आपके पास भी न्यू इंडिया से जुड़ी कोई प्रेरक कहानी है? जरूर होगी। तो देर किस बात की, साझा कीजिए अपनी कहानी और जुड़िए मन की बात के समय एपिसोड से और हमेशा के लिए इस यादगार एपिसोड का हिस्सा बन जाइए। इसके लिए डायल करें एक आठ शून्य शून्य एक एक सात आठ शून्य शून्य या लिख भेजें पोस्ट बॉक्स नंबर 111 आकाशवाणी दिल्ली पर, या फिर विजिट करें माईगॉव डॉट इन पर।
जब Mukta जी को राष्ट्रपति अवार्ड अपने देश के महामहिम राष्ट्रपति जी श्री अब्दुल कलाम द्वारा देकर गौरवान्वित किया गया था, तब उन्होंने Mukta जी से फिर मिलने का आश्वासन दिया था और उन्होंने अहमदाबाद आकर उसे निभाया। अपने देश के पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी भी Mukta के कार्य को फिर एक बार मन की बात में सम्मिलित करने से अपने आप को रोक नहीं सके। यह तो परिणाम है मुक्ताबेन के समर्पण भाव से किए जा रहे सेवा कार्य का, जो अपने देश की महान विभूतियों को प्रभावित करता है, जिससे वे बार-बार Mukta जी की प्रशंसा में दो शब्द कहने से अपने आप को रोक ही नहीं पाते और उनका जिक्र बार-बार कर अपने देशवासियों को प्रेरित करते रहते हैं। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.